Supreme Court के पूर्व जज jasti chelameswar ने कहा है कि अगर आरोपी के police encounter को हम ऐसे ही प्रमोट करते रहे तो हम में से कोई भी कल इस encounter का शिकार हो सकता है। Hyderabad के ICFAI Law School में रूल ऑफ लॉ विषय पर व्याख्यान देते हुए chelameswar ने ये बातें कही। बार एंड बेंच के मुताबिक chelameswar ने साल 2019 के Hyderabad encounter का जिक्र किया, जहां Telangana police ने रेप और हत्या के चार आरोपियों को मुठभेड़ में मार गिराया था। chelameswar ने कहा, इस तरह के त्वरित ट्रायल और त्वरित इंसाफ के बारे में हम अखबार में पढ़ते हैं तो सब सही लगता है, लेकिन बात इन चार लोगों पर नहीं रुकेगी। अगर इस तरह की कार्यप्रणाली को बढ़ावा मिलेगा तो कल को हम में से कोई भी या कोई निर्दोष आदमी भी शिकार हो सकता है। अगर लोकल पुलिस वाला आपसे खुश नहीं है तो कल को वो बोल देगा कि आप किसी जुर्म के लिए दोषी हैं और फिर उसके बाद कुछ भी हो सकता है। chelameswar ने कहा कि इस तरह की घटनाएं बढ़ने लगी हैं क्योंकि कानून व्यवस्था पुख्ता नहीं है और उसकी वजह से लोगों का सिस्टम से भरोसा उठता जा रहा है। chelameswar ने Hyderabad मुठभेड़ में चारों आरोपियों के मारे जाने के बाद सामाजिक संगठनों द्वारा जाहिर की गई खुशी पर भी चिंता जाहिर की। उन्होंने कहा कि दूसरे शब्दों में ये कहा जा सकता है कि अगर पुलिस कानून के हिसाब से नहीं चलती है तो सामाजिक संगठन उसे भी मानने लगे हैं। उन्होंने कहा, आपके पास बहुत सारे कारण हो सकते हैं। वो कहेंगे कि न्याय प्रक्रिया बहुत धीमी है, उन्हें 20 साल में सजा मिलेगी और फिर वो ऊपरी अदालतों और Supreme Court में अपील करेंगे। तमाम तर्क हैं, लेकिन ये तर्क क्यों है? क्योंकि ये हमारी कानूनी एजेंसियों, जांच एजेंसियों, कानून और न्याय व्यवस्था की कमी है कि वो इन संगठनों के अंदर भरोसा पैदा नहीं कर पा रहे हैं। आखिर में chelameswar ने कानून के छात्रों से सिस्टम में शामिल होने और न्याय व्यवस्था को और पुख्ता बनाने का आग्रह किया। आपको बता दें कि jasti chelameswar आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले के रहने वाले हैं। इनका जन्म 23 जून उन्नीस सौ तिरपन को हुआ। उनके पिता जस्ती लक्ष्मी नारायण वकील रहे। चेन्नई के लोयोला कॉलेज से जे chelameswar ने बीएससी की। इसके बाद आंध्र यूनिवर्सिटी से उन्होंने एलएलबी की। इसके बाद पिता के साथ उन्होंने वकालत की प्रैक्टिस शुरू की। बाद में वे सरकारी वकील बन गए। उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्हें आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में एडिशनल जज नियुक्त किया गया। वे गुवाहाटी और केरल हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे। अक्टूबर 2011 में वे Supreme Court के जज बने, लेकिन उन्हें Supreme Court का जज बनाने में देरी हुई। इस वजह से वे चीफ जस्टिस नहीं बन पाए। 12 जनवरी 2018 को Supreme Court के चार वरिष्ठ जजों यानी रंजन गोगोई, कुरियन जोसेफ, मदन लोकुर और jasti chelameswar ने तत्कालीन चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा के काम करने के तरीकों पर सवाल उठाए थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस द्वारा ये प्रेस कॉन्फ्रेंस chelameswar के आधिकारिक निवास पर हुई थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वे ही सबसे ज्यादा मुखर थे। वे इकलौते जज थे जिन्होंने कोलिजियम का विरोध किया। कोलिजियम एक तरह का ग्रुप है जिसमें Supreme Court के पांच सबसे सीनियर जज शामिल होते हैं। कॉलेजियम ही जजों के तबादलों और प्रमोशन का फैसला करता है। 22 जून 2018 को जस्टिस chelameswar रिटायर हो गए। रिटायरमेंट के बाद वो अपने विदाई समारोह में भी शामिल नहीं हुए और अपने गांव चले गए। अभी वे गांव में रहते हैं और खेती करते हैं।
आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी सिद्धांत ने। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए The Lallantop.